कर सकते हैं देखिए दोनों पंप यहां पर चल रहे हैं यह मैंने इसके यहां पर डायरेक्ट पानी आने या कोई जुगार नहीं था तो पूरा देखिए इसको वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों पूरी जानकारी देदियों इतने कहना हुआ कि अगर किसी भी किसान भाई को यह लगवाना नमस्कार किसान भाईयों आज फिर से मैं आपका मित्र जितेंदर सिंग चोहान उत्तर प्रदेश डिस्टिक रामपूर तैसिल टांडा ग्राम पीपली नायक मेहमत पूर स अपने चैनल पर एक नई वीडियो शोलर पम से लेकर हाजिर हूं मेरा जो शोलर पमका चैनल है यूट्यूब पर उसका नाम है ज राजपूर सोलर से रिलेटிड जानकारी आपको देता हूं बाकी मैं वीडियो नहीं डालता हूं मैं डालने को और भी डाल सकता हूं किर्ची समंद्र वीडियो लेकिन मैं नहीं डालता हूं क्योंकि आप यूटूब पर कोई भी चैनल खोलेंगे तो आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगे सॉलर बंप के भी या किर्शी लेकिंड किसी और चीज़ के लिए तो आज बैंक नहीं वीडियो लेखर के आपके सामने हाजिर हूं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं इतना कहना चाहूंगा कि मेरा जो चैनल है आप सब लोगों का इतना प्यार मिलता है कि आप लाइक करत तो आज का टॉपिक है वो यह है क्योंकि कल मैंने अपने चैनल पर एक वीडियो डाली थी त्री एच्पी डीसी मोनो विलोग पंप की है लेकिन उतनी पावर में वो तीन एच्पी का डीसी मोनो विलोग तो मैं आप सब लोगों की राय जानना चाहूँगा इसके माधम से वीडियो के क्या आप कमेंट करके बताएं कि आप त्री एच्पी को ज्यादा रेटिंग देंगे तो मैं दिखाने जा रहा हूं ध्यान से देखना सभी लोग देखो मैंने अपने चैनल को पहले भी कई सारी वीडियो जाली हुई है शोलर पर टूस्पी को रिक्वारमेंट होती है वो आठागा पंप है डीशी पंप है डाइरेक्ट चलता कोई कंट्रोलर की जरूत नहीं है किसी भी किसी चीची को ज़ता नहीं है सीधे पैनल की सथी अपने पंप पर और उसके बाद आप अपने पंप को सीधे चला सकते हैं तो देखो मैं आपको पूरा दिखाने जा रहा हूं द्यान से देखिएगा किसान भाईयों यह हमारे देखने वाले जितने ब्यूर से दोस्तों यह तीन तीन सो बाट के यहां पर लगे हुए हैं और हो गया इसमें से कोई पैनल 315 का भी है पच्चिस का लेकिन वाइज 300 मानता हूं क्योंकि जब 300 पैनल 305 के पैनल का साइज नहीं है और 315 320 पैनल का साइज भी उतना है तो यानि मैं तो इक्पल मानता हूं सबको को पताए भाई ति हम तो 315 का दे रहे हैं तीन सो पैनल के छे पैनल देख सकते हैं आप पूरा दिखा रहा हूं यहाँ पर यह आप देख सकते हैं यह चैनल यहाँ पर लगे हुए हैं यह यहाँ पर हमारा वहन देखं़ ओर देखें 202 कााडस का है नूकर पर उक 59 हौँट। इसको हम बोलते हैं, यानि 2 इंची का input है और 2 इंची इसका output है, यहाँपर पर नीरिया हुआ वायाँ आप देख सकते हैं, तो मेरे कहने की जरूती नहीं है, तो पूरा आपको दिखा रहा हूं यह रहा आप देख सकते हैं अब रही बात दूसरी डूसरी में और टॉपिक आपको इसमें पताना चाहता हूं एडिसनल यहां पर यहां पर यह नगाया हुआ है आप देख सकते हैं यहां पर रोटो सॉल कंपनी का कंट्रोलर है 2HP का बट इस ऑप्शनल आप इसको लगा भी सकते हैं यह नहीं भी लगा सकते हैं ठीक है इसकी कोई जरोत नहीं है जो डाइरेक्ट चल रहा वो पंप भी दिखाऊंगा मैं अभी अपनी वीडियो में क्योंक पूरी यहां पर चलता है इसमें आपको पता लगता है कि वोल्ट आ रहे हैं तो दोस्तों पूरा दिखा दिया लेकिन इसना कहना चाहूँआ कि यह कंट्रोल इसमें ऑप्शनल है लगा भी सकते हैं नहीं मिलागा सकते हैं ठीक है आप देखिए पंप का पर्फॉर्मेंस आप देख सकते हैं धाइन ची पानी एकदम मस्त दे रहा है देखिए ठोड़ा अपडाउन हो रही है क्योंकि हमारी जो बोर्वेल है इसमें कुछ समस्या है उसकी वज़े से यह डिलिवरी अपडाउन हो रही है और मैं आपको दूसर प्रोपरली और देख सकते हैं और यह रहा हमारा 2hp dc monoblog solar water pump जो जो पंप यह चल रहा है आपका यहां पर यह जो अभी में दिखाया आपको बही पंप आपका यह चल रहा है देखिए यह रहा और आप इसको देख सकते हैं सेम उसी तरह से इसकी सेटिंग की हुई है यहा आप देख सकते हैं यह रहा और यह इसके मादधम से यहां पर चल रहा है अब बात आती है बात जो आती है देखिए यह जो इसका डारेक्स चल रहा मैं आपको पूरा दिखा देता हूं आप देखिए यह तीन सो बार्ट के च्छे पनल लगे हुए करक्स्थन जो मैंने यहां पर देखिए रेड़ वाला रेड़ में दिया हुआ हुआ है यानि कि आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर आप चलाते हैं कोई भी तो उसके लिए आपको लगानी पड़ती है तो आप दोनों का परफॉर्मेंस देख लें ना किसी भाई ने दो हर्स पावर देखिए जहां मैंने चलाया हुआ है अब आप समझ सकते हैं कि धाइंची दिलिवरी इस वाले पंप किये यह अभी मैंने यह पानी गन्य में चला हुआ आप देख सकते हैं यह यहां पर चल रहा है यह यहां से होकर कर यहां पैनल लगे हुए इसको उबर से यह तो की जग णने चलाए जब चार इंची फोर्स का पानी धर गन्य में जाएगा आपके यह आप देख सकते हैं पूरा आपके खेद में जाएगा तो कितनी सिचाई एक दिन में कर सकता है ठीक है मैं मानता हूं कि धाइंची यह चल रहा है तो मैं गंटे में एक बीगे से आप ज्यादा यह स्टार्ट होता है और साम को 5-6 तक चलता रहता है यानि 9-10 गंटे या 11 गंटे यह पंप मेरा चलता है तो आप खुद अन्याजा लगा लीजिए कि लेकिन अगर आप एक चलते उसको आधा कर लें तुरंट यानि पांच भी के सिचाई आपकी इसकी हो जाती है तो मेरे बताने की जरूत नहीं है मैं इसका जो सेकेंड पंप चलता है इसका भी आपका फोर्स दिखाऊंगा पूरा आप देख लेना और दूसरी चीद किसान भा मिरे माध्यम से लगवाएं या ना लगवाएं उसका कोई नहीं पड़ता बस मैं तो यह चाहता हूं कि मेरे सभी इसान मेरी वीडियो देखेंगे अगर उन्हें अच्छा लगता है तो लाइक करें नहीं लगता नहीं करें कोई दिक्क्त नहीं है कोई किसी का जबर जबस उतना कहना सब्सक्राइब कर एक पहले पूरी जानकारी ले लेए आपको पानी नहीं पॉट्स भी न हो कि एक पहरे से बापनी नहीं अच्छ के लिए बस इतना कहना सबटा नहीं स्मझे लेए आपका पैसा भी जादा खर्चना हो अपका मोजा तो आपके सी सबाइब कोई दिक्कत निया मेरे तुदुट लगवा और अगर मुझे अच्छा लगाँ आप अच्छा लगता अगर आपको अच्छा लगे तो लगवाना नहीं अच्छा लगा मतलब बाहर से लगवाना कोई दिक्षत में लेकिन मैं जानकारी देना चाहता हूं बस ठीक है ना क्योंकि आजकाल कम्पेशन बहुत है मार्केट में बहुत सारी वीडियो आपको स्वोलर प सब्सक्राइब के नाम से आप साथ करोगे अपने यूट्यूब पर आजाएगी मेरी वीडियो आपको असानी से देखने मिल जाएगी बस इतना चाहिए अब इसका परफोरोमेंस में आपको दिखाता हूं देखिए यह यहां पर जो जिनके खेद में चलना वो बैठे सब्सक्राइब करते रहें कोई समस्या बताते रहें तो मैं बता रहा था है आप पानी दोढ़ानी हम द्ल्वा अताव जां सब्सक्राइब औरुर करते देखिए कि यहां पर चल रहे हैं इसकेINGS, यहाँ यहां पर प दोल्वार कुंकि यहां पर नहींता हुआ था दोंप लगाया हुआ है inन्हों लगाए हुआ हुआ और आप देखिये कितना paniti रहा है मेरे जोलती नहीं किए खोश लोग कह सकते हैं का भए आप फेक जानकारी को देख सकते हैं आगर किसी भी किसान भाई को यह लगवाना हो तो मुझे कॉंटाइक करें अपना कॉंटाइक नंबर मैंने अपनी पुरानी वीडियों बताया हुआ है घर से बताया हुआ है तो यह हिंदी हम बता हुआ है कि लेकि कुछ जो साउथ के लोग देखते हैं को प्रोलम होती है कि आपने कैसे कोई नहीं मैं इंग्लिस वीडियो आपको एक सामने लगे हुए छे पैनल और इसके पैनल यहां पर लगे हुए चैश्ट और पूरा बता दिया यह पानी घंडे आप खुद अंदाए लगते हैं पांच इनची पानी प्रोस का चल रहा है यह पर यह पर यह पर परफॉर्मेंस एक्क्वल है कोई फरक नहीं पड़ता मैंता बपानी सरवाधां सामने पेर आप यहां पर लगा सकते हैं रेड किसी पर किसी पर वी तो मैंने तो लगा नहीं तो डाइट चला हुए रोगता होई और देख सकते हैं तो तो धाठ कि दोस्तों हमारी वीडियो देखने लिए अब मैं इस वीडियो कलोज कर रहा हूं अगर किसी की भी कोई समस्थ्या हो सोलर से लेटिट के पंप पानी कम दे रहा हो पैनल करने पूरा नहीं बना रहा हो मुझा कॉंटरेट करना में आपको पूरी जाने और रेखिए जिनकी मैने है यह खेत पर चला है यह सब लोग मेरे सामें खड़े हुए हैं आप इंची दोस्तों आप इतना प्यार देते हैं हमारी वीडियो को देखते हैं और नमर मैंने बता दिया कर किसी को परसनली आकर देखना हो तो मुझे कॉल करें मैं चला करके दिखा दूगा जब भी मुझे अपने खेत पर चलाना होगा अगर वो चलाएगा तो पूरी जानकारी देदूगा और मैं आपको बुला लोगा कि भाई आगर देख सकते हैं आप उन्होंने चलाय हुआ है अगर आपको देखिए पसंद आये तो लगवाना और नहीं पसंद आये तो मत लगवाना जबरदेश्टी किसे साथ कोई नहीं बहुत कि आपको पैसा खर्च ना हो राप सठीक ज़ानकारी मिले इतना मेरी कोशिस है बस बदले में एक चाहता हुआ कि आप लोग देखते हैं वीडियो मेरी इतना प्यार देते हैं देखते हैं सब कुछ करते हैं धन्यवाद कि सानओ आई पूरी जानकारी देदी इस फि तक जाता है तो जिस किसान भाई के हां 40 फिट या 50 फिट तक बहुत है इतना ही पानी आपको निकाल करके दूँगा ठीक है तो आपको मेरा बहुत-बहुत आपके लिए धन्यवाद का आपने मेरी वीडियो देखी और किसान भाईयों में इसको किलोज कर रहा हूं पूरा यहां पर पानी आ रहा है मेरे गंडे में चल रहा है यहां पर चलाया हुआ है आप देख सकते हैं तो इसी परकार हमारी चैनल के साथ भने रहें किसी की कोई समस्चा कॉंट्रेक्ट करें डायर्यक्त लेकिन भाईया इतना कहना चाहूंगा कि अगर कोशिज करें के साथ बीजी रहता हूं फिर से बोलों का बहिए साथ बजी बाद कोल करना तो जन्यवाद किसाना वाईयों वधे रहे हमाँ चलिए